नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Kisan Express में। किसान साथियों, आज की वीडियो में बात करेंगे अगर आपकी फसलों के अंदर या आपकी सब्जियों के अंदर लेडी बर्ड बीटल नाम का अगर ये है कीट हो जाता है तो आपको इसके लिए कोई स्प्रे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। किसान साथियों, जैसा कि आप आपकी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, एक ये लेडी बर्ड बीटल नाम का एक कीट होता है जो देखने में काफ़ी सुंदर होता है, जिसका वैज्ञानिक नाम है kukshinaila होता है और इसको हम इंद्रगोप भृंगा के नाम से भी जानते हैं। देसी भाषा में हम इसे दाल भी कह देते हैं या फिर लाल जो कीड़ा है वो कहते हैं, या फिर हम इसे लाल भूंड के नाम से जा, जानते हैं, जो हरियाणा में लाल भूंड के नाम से इसको मुख्य रूप से जाना जाता है। किसान साथियों, प्रश्न ये उठता है कि क्या इस कीट के होने पर आपकी फसलों के अंदर आपको स्प्रे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। सबसे पहले अगर बात आती है इस कीट की, तो जितने भी हमारी फसलों के अंदर कीट होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक मित्र कीट होते हैं, एक शत्रु कीट होते हैं। अगर बात की जाए लेडी बर्ड बीटल की, तो इसकी जो गिनती है हम मित्र कीटों के अंदर करते हैं। लेकिन किसान साथियों, अगर बात की जाए मित्र कीटों के अंदर, तो लेडी बर्ड बीटल जो कीट है वो जो हमारी फसलों के अंदर दोनों प्रकार से काम करता है, ये मित्र कीट का भी काम करता है और ये शत्रु कीट का भी काम करता है। इसके लिए हमें सबसे पहले ये जानना होगा कि ये कब आता है, कि क्या क्या काम करता है। किसान साथियों, अगर बात की जाए लेडी बर्ड बीटल की, तो फरवरी माह के अंतिम सप्ताह में ये आपकी फसलों में देखने को मिलता है, आपकी गेहूं में देखने को मिलता है, या फिर जो आप फरवरी के अंत में जितनी भी सब्जियां लगाते हैं, खीरा, ककड़ी, पेठा, भिंडी, इस प्रकार की फसलों के ऊपर इसका प्रकोप शुरू हो जाता है। ये दो प्रकार से काम करता है। सबसे पहले ये काम करता है एक शत्रु कीट की भूमिका में। अगर शत्रु कीट की भूमिका में इसका काम की अगर बात की जाए तो जब हमारी फसल या फिर जो हमारी सब्जी है साइज में छोटी होती है, तीन से चार पत्ती होती है, उस समय ये शत्रु कीट का काम करता है। क्योंकि उस समय हमारी जितनी भी फसलें होती हैं, सब्जियां होती हैं, उनके ऊपर किसी प्रकार के कोई थ्रिप्स, एफिड, जैसिड, इस प्रकार की तेला, माहू, इस प्रकार की कोई बीमारी नहीं होती या इस प्रकार के कीट नहीं होते। उस समय ये क्या करता है, अपना पेट भरने के लिए ये हमारे पौधे की पत्तियों को खाना शुरू कर देता है। अगर किसी भी फसल की या किसी भी सब्जी की अगर जो साइज में एक से डेढ़ इंच का है, जिसकी मात्र तीन से चार पत्तियां निकली है, अगर उस फसल के ऊपर इसका अत्यधिक प्रकोप हो जाता है, ये उसकी जो पत्तियां हैं उसको काट लेता है। पत्तियों काटने के कारण किसान साथियों जो हमारी फसल है वो ग्रोथ नहीं कर पाती, क्योंकि जो हमारी फसल है वो न्यूट्रिशन को अपटेक नहीं कर पाती और नहीं उसको पचा पाती। इस अवस्था में क्या होता है कि जो हमारे पौधे की ग्रोथ रुक जाती है, उसके अंदर पीलापन आ जाता है और हमारा पौधा ख़राब हो सकता है। इसके कारण हमें काफ़ी नुकसान की आशंका रहती है। इसलिए जब हमारी फसल तीन से चार पत्ती की हो, खासकर फरवरी माह में या फिर मार्च में, जो हमारी घिया है, करेला है, तुरई है, खीरा है, ककड़ी है, भिंडी है, इस प्रकार की जो हमारी जितनी भी सब्जियां हैं उसके अंदर तीन से चार पत्ती के दौरान अगर लेडी बर्ड बीटल का अगर प्रकोप हो जाता है तो आपको एक हल्का स्प्रे करने की आवश्यकता होती है। किसान साथियों, उसके लिए आप सबसे पहले मोनोक्रोटोफोस का स्प्रे कर सकते हैं। ये मेरे पास मोनोक्रोटोफोस है। अगर इसकी डोज की बात की जाए तो 20 एम एल प्रति 15 लीटर के टैंक के हिसाब से आप इसका स्प्रे कर सकते हैं जब आपकी फसल एक से डेढ़ इंच की होती है। अगर बात की जाए मोनोक्रोटोफोस की तो इससे जो लेडी बर्ड बीटल है काफ़ी आसानी से समाप्त हो जाएगा और जो आपकी फसल है उसके अंदर ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी आएगी। उसके बाद अगर इससे मोनो से अगर आपका लेडी बर्ड बीटल अगर कंट्रोल नहीं होता तो आप इसके बाद इमिडाक्लोप्रिड का स्प्रे कर सकते हैं 15 एम एल प्रति 15 लीटर के टैंक के हिसाब से। किसान साथियों, इसके बाद आती है साइपरमेथ्रिन 25%। आप लगभग 15 एम एल प्रति 15 लीटर के टैंक के हिसाब से आप साइपरमेथ्रिन का भी स्प्रे कर सकते हैं। तीनों जितने भी हमने दवाइयाँ दिखाई थी इनमें से आप किसी भी एक का प्रयोग कर सकते हैं। इससे काफ़ी आसानी से जो लेडी बर्ड बीटल है वो समाप्त हो जाएगा। अब बात आती है इसके दूसरे पहलू की है, जो ये दूसरा अपना जो कार्य करता है हमारी फसलों के अंदर। किसान साथियों, अगर हमारी फसल बड़ी हो जाती है, जैसे अगर अब हमारी गेहूं की फसल बड़ी हो चुकी है और उसके अंदर अगर लेडी बर्ड बीटल का अगर प्रकोप आता है तो वो हमारे लिए फ़ायदेमंद होता है, न कि नुकसानदायक। क्योंकि हमारी गेहूं की फसल पर या किसी अन्य फसल पर जितने भी थ्रिप्स लगे होते हैं, तेला, चेपा, माहू, इस प्रकार के अगर एफिड, जैसिड, अगर इस प्रकार के हमारे रस चूसने वाले जितने भी कीट लगे होते हैं तो लेडी बर्ड बीटल एक परभक्षी कीट है, यानी कि वो दूसरे कीटों को खाता है। जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये इस प्रकार जो रस चूसने वाले कीट है उनको खा जाता है और हमारी फसल के अंदर फ़ायदा पहुंचाता है। तो किसान साथियों, इस जो हमारी फसल की अवस्था है इसके अंदर हमें किसी प्रकार की जो स्प्रे है वो नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर हम स्प्रे करते हैं, अगर हमें हमारे थ्रिप्स के लिए स्प्रे करते हैं तो थ्रिप्स के साथ साथ जो हमारा ये मित्र कीट है ये भी मर जाता है और हमारी फसल को नुकसान होता है इसका। क्योंकि ये प्रकृति ने एक ऐसा सिस्टम बनाया है कि अगर कोई नुकसान पहुंचाने वाली कीट हमारी फसल के अंदर आते हैं तो उसी प्रकार हमारे मित्र कीट भी हमारी फसल के अंदर आते हैं जो उनको खा लेते हैं। तो इसलिए इस कंडीशन के अंदर आपको किसी भी स्प्रे की आवश्यकता नहीं है। सबसे पहले आप ये इंतज़ार करें, अगर आपके गेहूं के अंदर या आपकी कॉटन के अंदर या आपकी सब्जियों के अंदर बड़ी होने के बाद अगर थ्रिप्स है और उसके साथ लेडी बर्ड बीटल है तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। आपको ये इंतज़ार करना है कि इन थ्रिप्स को लेडी बर्ड बीटल अपने आप खा जाएगा। तो किसान साथियों, इस प्रकार जो लेडी बर्ड बीटल है हमारे लिए दोनों प्रकार की जो भूमिका है वो निभाता है, एक मित्र कीट के रूप में भी, एक शत्रु कीट के रूप में भी। आपको इस बात का आपको इंस्पेक्शन खुद करना पड़ेगा, आपको चयन करना पड़ेगा कि आपकी फसल किस कंडीशन में है और जो लेडी बर्ड बीटल है आपको नुकसान पहुंचा रहा है या फ़ायदा पहुंचा रहा है, उसके अनुरूप ही आपको स्प्रे करना है या नहीं करना, उसकी मॉनिटरिंग आपको आपके खेत में जाकर स्वयं करनी पड़ेगी। किसान साथियों, आने वाली वीडियो में आपको खेतीबाड़ी से संबंधित, गार्डनिंग से संबंधित और पशुपालन से संबंधित नई नई जानकारी देते रहेंगे। तब तक बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारे चैनल पर। धन्यवाद। जय हिंद।